A very good morning students, today we are going to discuss about exercise 9.4 तो इसका first part है multiply the binominal तो इसमें आपने binominal multiplication कर दिया है देखो यहाँ पे दिया है 2x plus 5 and 4x minus 3 तो हम क्या करेंगे देखो इस bracket में 2 terms है एक है 2x, दूसरी क्या है plus 5 तो इनको दो part में divide कर देंगे पहले आजाएगा 2x, यह इस bracket से multiply होगा then फिर आजाएगा plus 5 again वो इसी bracket से multiply होगा तो देखो यह बन गया 2x bracket 4x minus 3 plus 5 4x minus 3 और bracket दोनों time जो है वो क्या रहेगी? सेम अब बाकी procedure आपका सेम रहेगा यह 2x इस से भी multiply होगा यह 2x इस 3 से भी multiply होगा ऐसे यह 5 4x से भी multiply होगा यह 5 3 से भी multiply होगा यह बन जाएगा 8x क्या ऐसे 2x जब 3 से multiply करेंगे यह बन जाएगा 6x ऐसे यह 5 जब 4 से multiply होगा 20x ऐसे यह 5 और 3 जब multiply होगे 15 अब यहाँ पर 6x और 20x यह दोनों light terms है तो इनको हम solve करेंगे 20 में से 6 को minus किया कितना आ गया? 14 और sign किसका लगता है? which has greatest value तो 20 बड़ा तो sign किसका आ जाएगा? प्लस का तो answer हमारा क्या आ गया? 8x क्या प्लस 14x माइनस 15 अभी इसका third sum देखो यहाँ पे है 2.5L माइनस 0.5M और दूसरी ब्रेकेट है मारे पास 2.5L प्लस 0.5M तो यहाँ पे यह two terms कौन कौन से बनी एक तो बन गी 2.5L और दूसरी बन गी माइनस 0.5M तो लेट स्टार्ट 2.5L मंटिप्लाई होगा 2.5L से प्लस 0.5M से इसी तरह माइनस 0.5M मंटिप्लाई होगा 2.5L से प्लस 0.5M से जब 2.5 को 2.5 से मंटिप्लाई करेंगी यह आगए 6.25L स्केर प्लस 2.5 और 0.5 को जब मंटिप्लाई किया तो यह आगए 1.25 LM ओके देन माइनस अगेन 0.5 को जब 2.5 से मंटिप्लाई किया है तो यह आगए 1.25 LM देन प्लस माइनस माइनस 0.5M 0.5M इन दोनों को मंटिप्लाई किया है किया तो क्या है 0.25M स्केर राइट अब देखो यहाँ पे LM LM बोध हाँ, light terms एक का साइन प्लस का है दूसरी का साइन क्या है माइनस का, तो प्लस माइनस माइनस, 1.25 में से 1.25 माइनस करोगे तो क्या आजाएगा 0 आजाएगा यह यह दोनों value क्या हो जाएगी, cut जाएगी तो answer क्या आगएगा 6.25L स्केर minus 0.25 M square इसी का fifth sum देखो इसमें दिया 2PQ plus 3Q square and 3PQ minus 2Q square तो पहले 2PQ इस bracket से multiply होगा ऐसे 3Q square इस bracket से multiply होगा जब 2PQ को 3PQ से multiply किया तो यह बन गया 6P square Q square minus 224P Q की power Q क्योंकि यहाँ पे square है और यहाँ पे 1 2 plus 1 क्या बन गया 3 ऐसे 3,3,9 PQ 3 minus 326Q की power 4 2 plus 2 4 अब यह दोनों क्या है like terms इनको solve किया plus minus minus 9 में से 4 minus किये कितने आगे 5 तो answer क्या आगया 6P square Q square plus 5PQ minus 6Q 4 अब देखो इसका sum number 6 इसमें दिया 3 over 4 A square plus 3 B square इसको multiply करना 4 bracket A square minus 2 over 3 B square पहले हम इसको solve कर देंगे यह 4 इससे भी multiply यह 4 इससे भी multiply जब इन दोलों को multiply किया तो यह बन गया 4 A square minus 8 over 3 B square अब यह value इन दोनों से multiply होगी फिर यह value फिर इन दोनों से multiply होगी तो यह आगया 3 over 4 A square bracket 4 A square minus 8 over 3 B square ऐसे प्लस 3 B square bracket में आगया 4 A square minus 8 over 3 B square जब 3 over 4 को इससे multiply करेंगे तो यह आगया 12 over 4 A की पार 4 ऐसे 3 over 4 इससे multiply होगा तो यह आगया 24 over 12 A square B square ऐसे 3 4 से multiply होगा तो यह बन गया 12 B square A square minus 3 इससे multiply होगा तो 24 over 3 B की पार 4 आप इसको simplest form में convert करो 12 over 4 कट करके आगया 3 ऐसे 12 के table पे 24 आता है 2 पे ऐसे 3 के table पे 24 आता है 8 पे अब यह दोनों क्या है like terms इनको solve कर दिया तो answer हमारा आगया 3 A 4 plus 10 B square A square minus 8 B की पार 4 अभी देखो इसका second part इसमें है find a product same procedure है सिरफ statement change है देखो 5 minus 2 X bracket 3 plus X तो मैंने यहाँ पे इसको two terms में divide किया है first term बन गई 3 दूसरी बन गई X तो 3 को पहले 5 minus 2 X से multiply करेंगे फिर X को 5 minus 2 X से multiply करेंगे तो 3 5s are 15 3 2s are 6 X ऐसे 5 5 को X से किया 5 X ऐसे X को 2 X से किया 2 X square तो these are like terms इनको solve किया तो यह आगे माइनस 1 X तो answer के आगे 15 minus 1 X minus 2 X whole square इसी का fourth part देखो यह है P square minus Q square then 2P plus Q तो P square पहले इस bracket से multiply होगा फिर minus Q square इस bracket से multiply होगा तो यह आपका आगे P square को 2P से multiply करके 2P Q P square को Q से multiply किया P square Q ऐसे इसको multiply किया तो यह अगे 2P Q square minus plus minus minus Q square को Q से multiply किया Q की पार 3 Thank you students